Welcome to SHUKLA STUDY POINT. दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं SHIVAM_SHUKLA आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे बीए तृतीय वर्ष 2020-21, मतलब अभी पंद्रह सोलह से एग्जाम स्टार्ट है, ठीक सितंबर में ही, इसी सितंबर में। तो बीए तृतीय वर्ष के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण लेक्चर है और 2021 के लिए भी अच्छा खासा सिद्ध होगा ये। ठीक, भूगोल द्वितीय प्रश्न पत्र यानी जो Enveronmentalstudies होती है आपकी, पर्यावरणीय_अध्ययन, उसके अंतर्गत ही इन इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। मतलब सेकंड पेपर है, पेपर 2 है ये। ठीक, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। और उसमें जो है एक टॉपिक पूछा जाता है सरदार स-, जो है सरोवर परियोजना। तो सरदार सरोवर परियोजना जो है इससे प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण था, इसलिए हमने इस पर वीडियो बनाना आवश्यक समझा। इसी प्रकार से 2-3 लेक्चर और देंगे, बड़े बढ़िया बढ़िया महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो है देखेंगे। उसके बाद में जो है उनके उत्तर आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे। जैसे कि आप देख चुके होंगे इससे पहले पर्यावरण अवनयन के कारण, उसके बाद में आप देख चुके हैं। अब इसके बाद में मैं पर्यावरणीय शिक्षा के बारे में कुछ बताऊंगा, उसके बाद में सतत विकास भी बताऊंगा, ठीक। और साथ ही साथ उसके बाद में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि इसी के अंतर्गत वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण इत्यादि जो है महत्वपूर्ण जो है टॉपिक हैं, जिस पर वीडियो बनाना अति आवश्यक है, क्योंकि इनसे प्रश्न हर हालत में पूछ ही लिए जाते हैं, तो बड़ा ही महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ वन विनाश के जो प्रमुख कारण है उस पर चर्चा करनी होती है, उन पर वीडियो बनाना अति आवश्यक है हमको, मतलब उन-, उनसे प्रश्न पूछा जाता है। और भी बता दूं, वन विनाश के लिए रोकथाम किस प्रकार से किया जाए, उसके उपायों का वर्णन इस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है कि वन विनाश के रोकथाम के उपायों का वर्णन कीजिए। ठीक, और भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे मरुस्थलीकरण के प्रमुख कारणों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ठीक, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इन सभी पर वीडियो मैं बनाऊंगा, तो सीधे इसी प्रकार का थंबनेल होगा। और जहाँ पे यहाँ पे आप देख रहे होंगे सरदार सरोवर परियोजना लिखा हुआ है, यहाँ पे सरदार सरोवर परियोजना, इस यहीं पे जो है टॉपिक अलग-अलग लिखी रहेगी, जैसे वन विनाश के प्रमुख कारण, ठीक, तो यहाँ पे लिखा रहेगा। इस प्रकार से वन विनाश के प्रमुख जो है वन विनाश हो रहे हैं उनके रोकथाम किस प्रकार से किए जाए, या फिर मरुस्थलीकरण का क्या कारण है। मरुस्थलीकरण मीन्स डिजर्ट, तो जो डिजर्ट होते हैं, मतलब जैसे कि जहाँ पे बालू, जैसे रेगिस्तान में अपने हैं बालू बहुत हो जाते हैं, तो ये उस और रेगिस्तान जो होते हैं वो उष्मा के अच्छे अवशोषक और अस-, अच्छे उत्सर्जक होते हैं। मतलब कि जो बालू होती है, रेत, वो सूर्य के प्रकाश को ऑब्जॉर्व कर लेती है, मतलब ग्रहण कर लेती है। ठीक, उसके बाद में, अ, जब तक सूर्य का प्रकाश रहता है तब तक उसको ग्रहण किए हुए होती है। उसके बाद में जैसे ही थोड़ा मौसम ठंडा होता है, सूर्य के प्रकाश को धीरे धीरे छोड़ती रहती है और जो वातावरण का ठंडा ठंडक मौसम है उसको ग्रहण करने लगती है। ठीक, तो तुरंत वो उत्सर्जित करती है, तुरंत ही अवशोषित करती है। तो इस प्रकार से आप सोच सकते हैं। तो उष्मा की सबसे अच्छी अवशोषक, सबसे अच्छी उत्सर्जक कौन है, तो वो, अ, जो है रेत होती है। अब हम आ-, बात करते हैं सरदार सरियो-, सरोवर परियोजना के बारे में। आइए चर्चा करते हैं थोड़ा बहुत इसमें।
ये प्रश्न बड़ा ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से पढ़िएगा आप लोग, ठीक। दो बार वीडियो देखेंगे तो आपको जो है पूरा पूरी तरीके से आपको ही समझ में आ जाएगा सारी चीज़ें, ठीक। आइए हम देखते हैं। देखिए, गुजरात में नर्मदा के मुहाने पर, गुजरात राज्य है भारत का एक, ठीक, जहाँ से मोदी जी आते हैं। तो गुजरात राज्य में नर्मदा नदी है, नर्मदा नदी बह कर के जाती है, ठीक। तो उसके मुहाने पर, मुहाने मतलब जहाँ पे नदी जो है गिरने को होती है उसी को मुहाना बोला जाता है। तो मुहाने के समीप <coughs> सबसे बड़े बांध का निर्माण किया जा रहा है, ठीक, जिसे सरदार सरोवर नाम दिया गया है। आज़ादी के तुरंत बाद गुजरात के लिए जल संसाधन प्रदान करने के लिए तत्कालिक सरकार ने, जो वहाँ की सरकार थी उस समय की, नर्मदा पर बांध बनाने का प्रस्ताव किया था। तो होता है किसी नदी पर नदी पर बांध क्यों बनाया जाता है, तो उसके लिए एक उद्देश्य नहीं होता, बहुउद्देश्य को लेकर के वहाँ पे कोई बांध वगैरह बनाया जाता है। इसलिए इस सभी चीज़ों को बहुउद्देशीय परियोजनाओं के अंतर्गत पढ़ते हैं। जैसे आप एसएससी वगैरह का जब एग्ज़ाम देंगे या फिर यूपीएससी का देंगे, उसके बाद में आप पीसीएस वगैरह का किसी का एग्ज़ाम दे रहे हो, लेखपाल हो गया, पुलिस हो गया, रेलवे में, तो इन सब की जब परीक्षा आप देंगे तो वहाँ पे जो है बहुउद्देशीय परियोजनाओं से जो है सवाल पूछे जाते हैं, ठीक। तो इसलिए ये भी उनके लिए भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो सरदार सरोवर परियोजना से फिलहाल इस प्रकार के प्रश्न जो है कंपटीशन में नहीं पूछे जाते, वो पूछे जाएंगे कि कब वो जो है इसका निर्माण हुआ, ठीक है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, किस नदी पर है, ये सब प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक। और यहाँ पे हमने तो आपको लिखना है, थ्योरेटिकल है प्रश्न, तो आपको लिखना पड़ेगा, तो इसमें ये पूरा का पूरा आपको जानना अति आवश्यक है। हालांकि अगर इनमें से दो तीन चार पॉइंट को नहीं भी आती कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़ी बहुत आइडिया आपको लग जाएगी अगर किस प्रकार से लिखना है तो बड़ा मज़ा आ जाएगा, ठीक, अच्छे तरीके से नंबर आप आ जाएंगे। तो जो है बांध बनाने का प्रस्ताव किया था, लेकिन अनेक कारण हुए, अनेक कारणों से संभव नहीं हो सका, क्योंकि किसी नदी पर बांध बनाया जाएगा तो वहाँ का पानी जो होगा वो रुक जाएगा, और जब पानी रुक जाएगा तो जल भराव की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। जल भराव की समस्या उत्पन्न होने से जल क्या होगा, इधर उधर भटकने लगेगा, का मतलब उसका जब रास्ता बंद हो जाएगा तो दूसरा नया मार्ग खोजने को अवगत हो जाएगा जो जल होगा। तो जल जो होगा वो दूसरे, जैसे गांव है बगल में, तो गांव की तरफ जल जाएगा, तो इससे क्या होगा, प्रस्थापन की समस्या जो है, प्रतिस्थापन की समस्या बढ़ेगी। मतलब जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं, जो व्यक्ति रह रहे हैं वहाँ पे, तो वो वहाँ से हट जाएंगे, उन पे उनके यहाँ पे बाढ़ आ जाएगी, पानी भर जैसे जो है उन लोगों को हटाया जाएगा कि आप जाइए यहाँ पे बसाइए, यहाँ पे जो है जल भरेगा, ये होगा, इत्यादि चीज़ें होती हैं, बहुत सारी समस्याएं होती हैं। इस कारण से जो है बांध वगैरह कोई परियोजना होती है किसी नदी पर तो वो संभव नहीं हो पाती है। मान लिया दो राज्य के बीच में नदी बह रही है तो उनमें विवाद होगा कि कितना पानी आप लेंगे, कितना पानी हम लेंगे, ठीक, इसी प्रकार से होता रहता है।
यह संभव नहीं हो सका था। 1960 ईस्वी में इस परियोजना पर कार्य प्रारंभ किया गया, लेकिन अंतर प्रांतीय विवाद के कारण अब अंतर्राष्ट्रीय एक होता है। अंतर्राष्ट्रीय विवाद जैसे कि जब सिंधु नदी पर बांध बनाया जा रहा था, सिंधु नदी जल समझौता 1960 ईस्वी में हुआ था और 1960 ईस्वी में जो सिंधु नदी नदी जल समझौता हुआ था वो अंतर्राष्ट्रीय समझौता था, वो भारत और किसके मध्य था, जो है पाकिस्तान के मध्य था, ठीक। लेकिन ये समस्या अंतर प्रांतीय समस्या मतलब दो राज्यों के बीच की समस्या अंतर प्रांतीय विवाद के कारण उन्नीस सौ उनहत्तर मतलब नौ साल बाद उसके नर्मदा जल बंटवारा ट्राइब्यूनल को सौंप दिया गया। ट्राइब्यूनल द्वारा परियोजना के आर्थिक लाभ, बांध तथा जल भंडारण की सुरक्षा, बांध के कारण कृषि भूमि, वन भूमि, मानव अधिवासों से जलमग्नता, विस्थापितों के पुनर्वास की व्यवस्था, सिंचाई के अतिरिक्त जल का उपयोग, पर्यावरणीय कठिनाइयाँ विशेषकर भूकंप आदि के पक्षों पर गंभीरतापूर्वक विचार विमर्श किया गया। ठीक, उसके बाद में उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में ट्रिब्यूनल ने अपना फैसला दिया जिसके सुलझा लिए गए। अंततः उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में परियोजना का काम शुरू हुआ। सरदार सरोवर परियोजना में से निम्नलिखित सामाजिक आर्थिक लाभ प्राप्त होंगे। अब यहाँ पे आपने देखा होगा कि इन्होंने आर्थिक लाभ, बांध तथा जल भंडारण की सुरक्षा, बांध के कारण कृषि भूमि किस प्रकार से हो जाएगी, वन भूमि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, मानव अधिवासों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जलमग्नता हो जाएगी, विस्थापितों की पुनर्वास की व्यवस्था किस प्रकार से की जाएगी, सिंचाई के लिए जो जल का प्रयोग है वो कहाँ से आएगा, उसको पहले वो सारी की चीज़ समस्याएं जो थी वो ट्रिब्यूनल ने जो है उसको समझा सुलझा ली। उसके बाद में निर्णय निकला उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में कि ये बांध बनाया जाना चाहिए, तो बांध बना। ठीक, तो इससे क्या क्या आर्थिक लाभ होंगे, सामाजिक आर्थिक लाभ होंगे, समाज को क्या लाभ मिलेगा और जो है आर्थिक लाभ क्या होगा, मतलब पैसे रुपए के मामले में किस प्रकार का लाभ होगा। ठीक, आइए देखते हैं हम अगला। देखिए किस प्रकार के लाभ होंगे। पहला लाभ होगा कि गुजरात के जो बारह सूखाग्रस्त जनपद हैं, बारह जो है जिले जो हैं गुजरात के, वो सूखाग्रस्त होते हैं, तो में अट्ठारह लाख हेक्टेयर भूमि, अब देखिए बारह जो जिले हैं उनमें अट्ठारह लाख भूमि जो है वो सिंचित भूमि से के उपयोग से बहिष्कृत रहती थी, तो इससे क्या होगा, अट्ठारह लाख हेक्टेयर की भूमि के लिए सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। और क्या होगा, राज्य की जो बीस परसेंट जनसंख्या है उसके लिए बीस परसेंट जनसंख्या के लिए, तो कहीं ना कहीं पे ये चीज़ें बड़ी ही महत्वपूर्ण है बांध बनाया जाना। हालांकि ये पर्यावरणीय संकट जरूर उत्पन्न करती हैं, लेकिन अगर आर्थिक दृष्टि से देखा जाए, सामाजिक दृष्टि से देखा जाए तो ये लाभ भी पहुंचाती हैं। और लाभ और हानि इन्हीं दोनों का समन्वयात्मक कभी-कभी पूछ लेता है कि इसके क्या लाभ होंगे, क्या हानि होगी और आपका इस पे क्या मत है। इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं यूपीएससी वगैरह में। ठीक, I S P C S वगैरह में मेंस के परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, ताकि आपको ये पहलू सुलझाने को मिल जाए। मान लिया कहीं पे आप जो है डीएम बन गए हैं, उसके बाद में जब आप जाएंगे तो मान लिया कोई बांध है तो उस पर निर्णय लेना है मान लिया आपको, तो क्या करेंगे आप, वैसे ये फैसला आपके हाथ में नहीं होगा, लेकिन अगर मान लिया विवाद है उस पर तो आप जाएंगे, आप देखेंगे तो वहाँ पे दो तीन पक्ष आपके आपको देखने को मिल जाएगा कि मान लिया उससे क्या लाभ होंगे, क्या हानि होगी। ठीक, तो जब हानि और लाभ देखेंगे तो कितनी हानि, हानि मान लिया बीस परसेंट की हो रही, लाभ हो रहा है चालीस पैंतालीस परसेंट का, तो वहाँ पे बांध बन जाएगा। अगर हानि ज़्यादा हो रही, लाभ कम हो रहा है, तो लाभ बांध नहीं बनेगा। ठीक, तो ये इसीलिए सब चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। दूसरा जो लाभ होगा वो होगा राजस्थान के जालौर व बाड़मेर जनपदों में सात हजार साढ़े सात मतलब सात दशमलव पाँच हजार हेक्टेयर की जो सिंचाई सिंचाई योग्य भूमि है उस उसके लिए सिंचाई प्रयोग होगी। मतलब जो सूखाग्रस्त भूमि है, मतलब जहाँ पे सिंचाई सही से नहीं हो पाती, तो वहाँ पर सिंचाई की सुविधा होगी और पेयजल की सुविधा प्राप्त होगी। तीसरा जो है इसका लाभ ये होगा कि एक सौ इकतीस नगरों तथा सैंतालीस सौ गाँवों के लोगों को पेयजल की सुविधा होगी गुजरात के। अगला लाभ ये होगा चौथा नंबर कि इस परियोजना से लगभग 1500 मेगावाट जल विद्युत उत्पादन किया जाएगा, मतलब जल से बिजली निकाली जाएगी, बिजली उत्पादन की जाएगी। ठीक, तो जल विद्युत उत्पादन होगा कितना, 1500 मेगावाट। ध्यान रखिएगा, ये सब अगर आप दे देंगे लिख करके अपनी कॉपी में तो बड़ा महत्वपूर्ण नंबर, बहुत अच्छा नंबर मिलेगा आपको। जितने नंबर का होगा उससे आधा एक नंबर कम होगा, उससे कम नंबर नहीं मिलेगा। ठीक, क्योंकि पूरा का पूरा नंबर देते नहीं बी वगैरह में, ये ध्यान रखिएगा। मान लिया आप कितने भी अच्छे लिख दो तो एक आध नंबर इसे पाँच का है तो चार ही मिलेगा या साढ़े चार दे देंगे बस, इससे ज़्यादा नहीं देंगे। ठीक, चौथा है आपका, पांचवा है कृषि आय में 900 करोड़ रुपए की वृद्धि की आशा जताई जाएगी, जताई जा रही है। इससे 900 करोड़ रुपए की आशा होगी कृषि क्षेत्र में। उसके बाद में सात छठवां ये होगा कि औद्योगिक प्रति प्रतिष्ठानों को जल उपलब्ध कराकर एक अरब आय की संभावना है। अगला लाभ ये होगा सातवां नंबर कि इस परियोजना में कुल लागत खर्च 6406 करोड़ रुपए का अनुमान लगाया गया है, जबकि इससे सालाना 1400 करोड़ रुपए आय की संभावना भी जताई जा रही है। इस परियोजना पर अनेक समाज सेवी संगठनों एवं पर्यावरणविदों ने इस पर अनेक आपत्तियां जताई हैं, जो इस प्रकार है। आपत्ति जताई है बहुत लोगों ने, क्यों आपत्ति? क्योंकि उनके लिए ये हानिकर सिद्ध होगा। ठीक है, इसलिए तो पर्यावरण जो संस्थान के जो पर्यावरण पर्यावरणविद हैं, मतलब पर्यावरण का अध्ययन करने वाले, वो और जो समाज सेवी करवा रहे हैं, कौन सी आपत्तियां, आइए देखते हैं उसको भी। पहली आपत्ति ये है उनकी कि इस इस परियोजना के पूर्ण होने पर समीपवर्ती क्षेत्र जलमग्न हो जाएंगे। जब ये परियोजना संपूर्ण हो जाएगी, बांध पूरा तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, तो क्या होगा, जलमग्न हो जाएंगे समीपवर्ती क्षेत्र, जो अगल बगल के क्षेत्र होंगे वहाँ पे जल भराव की समस्या उत्पन्न हो जाएगी और पारिस्थितिकी असंतुलन उत्पन्न हो जाएगा। जो पारिस्थितिकी तंत्र है, जो मनुष्य एवं पर्यावरण के बीच में संबंध है, वो क्या हो जाएगा, उसका व्यवहार असंतुलन हो जाएगा, मतलब भूकंप वगैरह आने के चांसेस हो जाएंगे।
अनेक जीव जंतु नष्ट हो सकते हैं या प्रवास बढ़ेंगे, प्रवास भी बढ़ेंगे। मान लिया वहाँ पे जीव जंतु रह रहे थे तो जब जल भराव की समस्या उत्पन्न होगी धीरे धीरे वो किसी तरीके से अलग बसने की बसने का प्रयास करेंगे। जीव जंतु वहाँ पे नहीं रह जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे, कुछ कुछ अलग चले जाएंगे। वनस्पतियाँ और पेड़ पौधे भी नष्ट हो जाएंगे। जहाँ पे जल भराव की समस्या होगी वहाँ पे सूख जाएंगे पेड़ वेड़ सब, ठीक। अगर कुछ दिन तक लगातार जो है पेड़ के तने तक, मतलब कोई पौधा या पेड़ है उसके तने तक पानी भरा जाए, फिर लगभग जो ज़्यादा पानी भरा जाएगा, दो तीन चार फुट पानी भरा रहे तो पेड़ सूख जाएगा, ठीक। दूसरी समस्या ये है कि यह परियोजना भूकंप संवेदनशील होने के कारण आपदा में भारी विनाश कर सकती है। तो भूकंप जब आएगा या भूकंप के झटके अगल बगल लगते रहते हैं हिमालय के आसपास, तो जब कोई भूकंप आएगा तो यहाँ पे भी जब जल भराव होगा, जल का जो भार होता है, जल दाब, जल का जो दाब होगा, प्रेशर होगा, वो ज़्यादा बढ़ेगा पृथ्वी पर, इससे भूकंप वगैरह आने के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक। तो इस ये भी है। अगला, अनेक लोगों के पुनर्वास की समस्या, बहुत सारे लोगों की पुनर्वास हो जाएगी, मतलब वहाँ जो रह रहे हैं अलग बसना पड़ेगा। चौथी समस्या ये बताई कि इस परियोजना से कुछ सीमित लोगों को ही, तो इस परियोजना से कुछ सीमित लोगों को ही लाभ लाभ मिलेगा, जबकि अदर लोगों को, बहुत सारे लोगों को हानि भी होगी। ये कौन बता रहे हैं? समाजशास्त्री संगठन जो है, सॉरी जो समाज सेवी संगठन है, उसके बाद में जो आपके भूगोलविद हैं या फिर भूगोलविद नहीं, पर्यावरणविद या फिर पारिस्थितिकीविद बोल सकते हो, पर्यावरण का अध्ययन करने वाले जो हैं वो बोल रहे हैं। अगला पांचवा ये बताया इन्होंने कि एक मुद्दा यह भी है कि सरदार सरोवर जो बांध है उसको अधिक ऊंचा करने के स्थान पर छोटे-छोटे बांध बनाया जाना चाहिए ताकि कम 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 से कम नुकसान उठाना पड़े। मतलब ये कि ज़्यादा बड़ा बांध ना बना करके तीन चार शिफ्ट में बांध बनाया जाए, तीन चार बार में पानी को रोका जाए। इससे क्या होगा, इससे आपकी जो उद्देश्य है, आपका उद्देश्य वो भी पूरा हो जाएगा और ज़्यादा जल भराव की समस्या भी नहीं उत्पन्न होगी। तो इसमें ज़्यादा जो है ऐसा आपको करना चाहिए कि छोटे-छोटे बांध बना देना चाहिए, ना कि सबसे बड़ा बांध बनाना चाहिए। तो इस प्रकार के जो है आपत्तियां दर्ज करवाई गई। फिर मिलेंगे दोस्तों दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दूसरा वीडियो होगा आपका वन विनाश के प्रमुख कारण। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।